सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। आपको बताना है भारत की पहली वाटर टैक्सी सेवा का उद्घाटन कहाँ पे किया गया, तो आंसर होगा मुंबई में। लेकिन अगर आपसे पूछा जाता, ध्यान से सुनना, पहले प्रश्न को ध्यान से पढ़ लेना, ये पूछ रहे हैं पहली वाटर टैक्सी, लेकिन अगर पूछा जाता पहली जल मेट्रो ये कहाँ पे शुरू की गई, कोच्चि में। अच्छा, भारत की पहली पोड टैक्सी कहाँ पे शुरू हुई थी? और आपको याद होगा भारत की पहली पोड टैक्सी ये नोएडा एयरपोर्ट से फिल्म सिटी तक के लिए शुरू हुई थी। और आपसे अगर पूछा जाए कि अटलांटिक को पार करने वाला दुनिया का पहला मानव रहित पोत, क्या नाम है उसका? मे फ्लावर 400। अच्छा बताओ, जुड़वा शहर किसे कहते हैं? मुंबई और नवी मुंबई को कहते हैं। लेकिन अगर पूछे किन दो संगठनों को जुड़वा बहनें कहा जाता है, तो वर्ल्ड बैंक और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड को। अच्छा बताइए, पहला बुलेट ट्रेन स्टेशन ये बनेगा सूरत में, कहाँ से कहाँ चलेगी? मुंबई से अहमदाबाद। और राष्ट्रीय जलमार्ग वन ये किस नदी पर है? गंगा नदी पर है, ये सबसे बड़ा वाला है। कहाँ से कहाँ? प्रयागराज से हल्दिया तक। और राष्ट्रीय राजमार्ग टू किस नदी पर है? ब्रह्मपुत्र नदी पर, धुबरी से सदिया असम में। अच्छा, भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क कहाँ पे बनेगा? मध्य प्रदेश के जबलपुर में। जबकि भारत का पहला जेंडर पार्क बनेगा केरल के कोझिकोड में। और भारत का पहला फायर पार्क बना है भुवनेश्वर में। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए ना कि सैटेलाइट फ़ोन से लैस होने वाला भारत का पहला पार्क कौन सा है, काजीरंगा नेशनल पार्क, ये आपको मिलेगा असम में। अच्छा बताओ, देश का सबसे नवीनतम नेशनल पार्क कौन सा है और किस राज्य में है? ये आपके लिए होमवर्क प्रश्न है। बताओ, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसकी स्थापना होती है सात अप्रैल 1948 को, इसलिए तो सात अप्रैल को आप लोग वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हो। इसके डायरेक्टर जनरल हैं तेद्रोस अधानोम। अभी आपको याद होगा डब्ल्यू एच ओ ने अभी क्विट टोबैको एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। और वैसे वर्ल्ड नो टोबैको डे कब मनाया जाता है? इकतीस मई को। अच्छा, मलेरिया की पहली वैक्सीन जिसको डब्ल्यू एच ओ ने मंजूरी दे दी उसका नाम क्या है? मॉस्क्यूरिक्स। और मलेरिया दिवस तो आप जानते ही हो पच्चीस अप्रैल को मनाते हैं और हमारा मलेरिया को ख़त्म करने का लक्ष्य है दो हज़ार तीस का। अच्छा बताओ, भारत के बाहर यूपीआई भुगतान प्रणाली अपनाने वाला भारत का पहला देश यह है नेपाल। और भीम यूपीआई अपनाने वाला ये भूटान है। दूसरा देश था सिंगापुर और अभी तीसरा बन गया है यूनाइटेड अरब अमीरात, ये भी याद रखना। वैसे यूपीआई और भीम हो गया या रुपे हो गया, इसको किसने डेवलप किया है? NPCI, National Payment Corporation of India ने। और रुपे से आपको याद होगा 2022 में आईपीएल का ऑफिशियल पार्टनर है ये रुपे। वैसे टाइटल स्पॉन्सर तो आपका टाटा ग्रुप है, ऐसे याद रखना। चलो बताओ, एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी संयंत्र प्लांट कहाँ पे बना है? मध्य प्रदेश के इंदौर में।
और अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन प्लांट कहाँ पे बना है? ये बना है मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में। और विश्व का पहला सीएनजी टर्मिनल कहाँ पे बनेगा? गुजरात के भावनगर पोर्ट पर। और सीएनजी मतलब होता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, 93% तक इसमें मीथेन होती है। और एलपीजी में क्या होती है? ब्यूटेन और प्रोपेन होती है। अच्छा बताओ देश का पहला एलएनजी प्लांट ये कहाँ पे खुला है? नागपुर में। इसका उद्घाटन किया था नितिन गडकरी ने, जिनका निर्वाचन क्षेत्र भी नागपुर ही है। फिर बताइए भारत में कितनी बैंक नोट प्रिंटिंग प्रेस हैं? चार हैं टोटल। एक नासिक महाराष्ट्र में है, एक देवास मध्य प्रदेश में, एक मैसूर कर्नाटक में और एक सलबोनी पश्चिम बंगाल में। और टकसाल कितने, मतलब जहाँ पे सिक्के बनते हैं, चार हैं ये भी, मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद और नोएडा में। वैसे अगर मैं कुछ जैसे चित्र है ना, किस नोट पे कौन सा चित्र अंकित है, इस तरह के प्रश्न भी आ जाते हैं कई बार, तो कुछ दो चार मैं आपसे पूछता हूँ, जैसे बताना देखिए किस किस को याद है। पहले तो बताओ सबसे बड़ा नोट आपका दो हज़ार रुपये का, उस पर कौन सा चित्र अंकित है? तो मंगलयान आप कहोगे। पाँच सौ के नोट पे आते हैं तो लाल किला है, दो सौ के नोट पे सांची का स्तूप है, सौ रुपये पे रानी की वाव है, पचास रुपये पे हम्पी मंदिर है जो कि कर्नाटक में आपको मिलेंगे तुंगभद्रा नदी के किनारे। अब आप बता दो दस रुपये के नोट पे किसका चित्र अंकित है और बीस रुपये के नोट पे ये भी बता दो। और इसी तरह से एक प्रश्न आपका बनता है Current Affairs में कि अमेरिकी सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला का नाम क्या है, ये भी बताओ। फिर बताओ अगला, आईसीआईसीआई बैंक के एमडी सीईओ कौन है? संदीप बख्शी। अब मैं ये प्रश्न क्यों पूछ रहा हूँ? क्योंकि अभी इन्हें business standard banker of the year 2020-21 चुना गया था। इसका टैगलाइन क्या होता है? हम है ना ख्याल आपका। अच्छा, भांग की खेती को ख़त्म करने के लिए अभी किस राज्य ने ऑपरेशन परिवर्तन शुरू किया? तो आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए अभी किस देश ने औषधीय उपयोग के लिए भांग की खेती को अभी लीगल किया, तो आंसर होगा लेबनान ने। और निजी इस्तेमाल के लिए भांग को मंजूरी देने वाला पहला यूरोपीय राष्ट्र कौन सा बना? माल्टा।
तो बताओ विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड पॉपुलेशन डे अभी हमने 11 जुलाई को मनाया था। इसकी थीम थी वर्ल्ड ऑफ एट बिलियन। वैसे तो बहुत लंबी थीम है, लेकिन शुरुआत का इतना सा याद रख लो आप, वर्ल्ड ऑफ एट बिलियन। विश्व मलाला दिवस 12 जुलाई को मनाया हमने। याद है ना आपको 2014 में 17 साल की उम्र में नोबेल शांति पुरस्कार मिला था और तब से अब तक सबसे कम उम्र की नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्त करता यही है। इन्होंने एक बुक भी लिखी है वी आर डिस्प्लेस्ड नाम से, और इनके ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री भी बनी थी ही नेम्ड मी मलाला नाम से, जिसे 2015 में ऑस्कर के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था। विश्व पेपर बैग दिवस 12 जुलाई को होता है।
आप जानते हो भारत में सिंगल यूज प्लास्टिक पे बैन लगा दिया गया 1 जुलाई 2022 से। और international plastic bag free day ये 3 जुलाई को मनाते हैं। हिमाचल प्रदेश सरकार ने single use plastic buy back योजना शुरू की है। बताओ विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड यूथ स्किल डे 15 जुलाई को। क्या थीम, क्या थीम थी? Transforming youth skills for the future. और वर्ल्ड यूथ डे कब मनाते हैं? 12 अगस्त को। जबकि नेशनल यूथ डे स्वामी जी के जन्मदिन को होता है, स्वामी विवेकानंद जी के 12 जनवरी को। अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस अभी हमने 17 जुलाई को मनाया। क्या थीम थी? Achieving social justice through formal employment. लेकिन आपको याद होगा अभी इसी साल पहली बार हमने इंटरनेशनल डे ऑफ वुमेन जजेस के रूप में भी मनाया था। हिंदी में बोलोगे तो अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस। कब? चलो ये प्रश्न आपके लिए होमवर्क प्रश्न रहेगा, कब मनाया था बताओ। अगला है पोर्ट्रेट्स ऑफ पावर, ये बुक को किसने लिखा? एन के सिंह ने। ये वही एन के सिंह है जो हमारे पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। Believe what life and cricket taught me, ये किसकी बायोग्राफी है? क्रिकेटर सुरेश रैना की है। माइंड मास्टर, ये किसकी बायोग्राफी है? विश्वनाथ आनंद की है। हमारे नंबर वन चेस प्लेयर हैं ये पुरुषों में। और इन्हें याद होगा आपको पहला राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार भी मिला था 91-92 में। रतन जी की बायोग्राफी आ गई भैया, Ratan and Tata the authorised biography किसने लिखा है? डॉक्टर थॉमस मैथ्यू ने। और तमिलनाडु के जो मुख्यमंत्री है ना एम के स्टालिन, उनकी आत्मकथा का नाम क्या है? उंगलिल ओरुवन। तो ये भी ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है सारा। और अब पुराने महीने के Current Affairs का हम लोग रिवीजन करेंगे, तैयार हो जाओ। अच्छा बताओ दुनिया की सबसे बड़ी three wheeler electric vehicle factory ये कहाँ पे लगेगी? तो आंसर होगा तेलंगाना। प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कौन बने? तो आंसर होगा अजय कुमार सूद। और आपके मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? अनंत नागेश्वरन है। और याद होगा आपको अभी रक्षा मंत्रालय में सलाहकार बने थे विनोद जी खंडारे। और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ये अजीत डोभाल है। चलो बताओ विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 22 अप्रैल को। थीम क्या है? हमारे ग्रह में निवेश, इन्वेस्ट इन our planet. अच्छा एक अर्थ आवर डे भी मनाया जाता है जो मार्च के आखिरी शनिवार को मनाते हैं, वो भी याद रखना। अब है इनविक्टर गेम्स 2022, ये कहाँ पे हुए? नीदरलैंड में। ये पैरा गेम्स की तरह ही होते हैं, पर इसमें पूर्व सैनिक भाग लेते हैं जो किसी लड़ाई के दौरान या संघर्ष के दौरान घायल हो गए हो वो सैनिक। अब बताओ पहली बार एक समुद्री शैवाल पार्क ये कहाँ पे स्थापित किया गया? सी वुड पार्क तमिलनाडु में। नेशनल डुगोंग कंजर्वेशन सेंटर ये कहाँ पर है बताओ? ये भी याद रखना तमिलनाडु में है। लद्दाख और किस राज्य को जोड़ने के लिए बॉर्डर बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन दुनिया की सबसे ऊंची सुरंग बनाएगा? हिमाचल प्रदेश।
हिमाचल प्रदेश और लद्दाख को जोड़ने के लिए। इसके लिए प्रोजेक्ट योजक चलाया गया। ये शिंकुला दर्रे में बनेगा। किसे सैन्य अभियान का महानिदेशक नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा मनोज कटियार को। और मनोज से याद होगा हमारे नए आर्मी चीफ बने हैं मनोज पांडे। और पांडे से याद आएगा IRDAI, I R D A I, IRDAI के नए अध्यक्ष बने थे अभी देबाशीष पांडा। किस देश ने R S twenty eight Sarmat missile का सफल परीक्षण किया था? आंसर होगा रशिया ने। ये एक इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है जिसकी रेंज कितनी है पता है? अट्ठारह हजार किलोमीटर। नाटो तो इसे, नाटो यानी कि North Atlantic Treaty Organization, NATO इसे याद है क्या कहता है? साटन टू। आइवरी कोस्ट के प्रधानमंत्री कौन बने? पैट्रिच अची। आइवरी कोस्ट अभी याद होगा आपको, ये इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का सदस्य भी बन गया है। चलो आप बताओ, बताओ इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के अभी तीन सदस्य देश बने, उसमें से एक तो ये हो गया, बाकी दो कौन से हैं? इसकी कैपिटल यामुसोक्रो है। और दिल्ली के भी नए मुख्य सचिव कौन बने? नरेश कुमार। और दिल्ली के भी उपराज्यपाल कौन बने थे? विनय कुमार सक्सेना। और बताओ दिल्ली हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बने, ये आप बताओ। बढ़ते आगे हम। चलो बताओ नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष कौन बने? डॉक्टर सुमन के बेरी। और अभी नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने? परमेश्वरन अय्यर बने, अमिताभ कांत की जगह। और आप जानते हो अमिताभ कांत अभी ये जी ट्वेंटी के लिए भारत के शेरपा बने पीयूष गोयल की जगह। किस संगठन ने लॉक्ड शील्ड साइबर रक्षा अभ्यास का आयोजन किया था? नाटो ने। कहाँ पे? एस्टोनिया में। नाटो का हेडक्वार्टर ब्रुसेल बेल्जियम में है। विश्व पुस्तक व कॉपीराइट दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 23 अप्रैल। किसे उद्यमी नेतृत्व पुरस्कार एंटरप्रेन्योर लीडरशिप अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया? विवेक लाल को। किसे ग्लोबल पीस एम्बेसडर 2022 के रूप में चुना गया? तो आंसर होगा बबीता सिंह को। और पहला अतुल्य भारत अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन 2022 का आयोजन ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा मुंबई में। भूटान और सिंगापुर के बाद किस देश में भीम यूपीआई से भुगतान को स्वीकृति मिल गई है? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात। भीम मतलब भारत इंटरफेस मनी, यूपीआई मतलब यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, और इनको बनाया है National Payment Corporation of India ने। बताओ विजडन ने किन दो भारतीय खिलाड़ियों को वर्ष 2022 के लिए क्रिकेटर ऑफ द ईयर चुना? जसप्रीत बुमराह और रोहित शर्मा को। वैसे तो टोटल पांच खिलाड़ियों को चुना है, जिनमें से दो भारतीय हैं और एक महिला खिलाड़ी भी है। दो भारतीय तो मैंने आपको बता दिए, जसप्रीत बुमराह और रोहित शर्मा। एक महिला खिलाड़ी भी याद रख लो, उनका नाम है डैन वॉन, साउथ अफ्रीका की है। कर्नाटक के शिवमोग्गा हवाई अड्डे का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? वहां के पूर्व मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा के नाम पे। कर्नाटक के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? बसवराज बम्मई।
चलो बताओ, अभी तेईस अप्रैल को किस राज्य में खोंग जोम दिवस मनाया गया था? तो आंसर होगा मणिपुर में। और गाइज अगर सेशन पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना अगर लाइक नहीं करा तो, और अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करना। जो भी आपका स्टडी ग्रुप हो गया, व्हाट्सएप पे हो गया, फेसबुक पे हो गया, तो प्लीज़ एक बार वीडियो के लिंक को शेयर ज़रूर करना। अगर आपको हमारा काम पसंद आए, मेरी मेहनत अच्छी लग रही है, तो आप सपोर्ट ज़रूर करेंगे। चलो अब कल के Current Affairs को हम लोग रिवाइज कर लेते हैं फिर।
चलिए बताइए, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भारतीय शटलर पीवी सिंधु ने कौन सा पदक जीता? तो आंसर होगा गोल्ड मेडल जीता इन्होंने। लक्ष्य सेन ने भी गोल्ड जीता है और कॉमनवेल्थ गेम्स ओवर हो चुके हैं। इसमें जो भारत है पदक तालिका में चौथे स्थान पर रहा है, 22 गोल्ड है, टोटल 61 मेडल है। इसमें टॉप पे ऑस्ट्रेलिया है, सेकंड पे इंग्लैंड है और थर्ड पे कनाडा है, चौथे पे भारत है। और आज कॉमनवेल्थ गेम से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं, जो भी इसके स्टैटिक पॉइंट्स हैं, जो भी करंट में इन्होंने मेडल जीते और क्या-क्या प्रश्न यहाँ से बन सकते हैं, उसका एक वीडियो बना करके आज मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आप ही को मिल जाए ये। और कॉमनवेल्थ गेम से जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहे हैं, चाहे वो स्टैटिक क्वेश्चन हो या करंट में जो भी गेम्स में जो भी उसका मैस्कॉट है, कहाँ पे हुए, कौन सा एडिशन था, भारत ने कौन-कौन से मेडल जीते, कौन-कौन से नाम इंपॉर्टेंट हैं, मतलब जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उसका वीडियो आज बनाने की मैं कोशिश करूंगा। आज ही आपको मिल जाए ये भी मेरी कोशिश रहेगी। उसके अलावा जो भी आपके क्वेश्चन रहेंगे उनका क्विज बना के आपके CRACK EXAM एप्लीकेशन पे मैं डालने की भी कोशिश करूंगा आज या कल में, ताकि आप प्रैक्टिस भी करते रहें। अगला देखिए, किसे लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से नवाजा गया? तो आंसर होगा दलाई लामा को। इस पुरस्कार का नाम है डिपाल R N G M Dustan पुरस्कार। सी एस I R यानी कि council of scientific and industrial research, ये इंडिया की सबसे बड़ी रिसर्च एंड डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट है। इसकी पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी। अच्छा, थम्बी याद है आपको? थम्बी ये अभी जो चौवालीसवें फिडे ओलंपियाड हुए थे उसका मैस्कॉट था थम्बी। अगला है, किसने South Asian football federation under 20 championship 2022 का खिताब जीता? तो आंसर होगा भारत ने बांग्लादेश को हराया। कहां पे हुआ था? कलिंगा स्टेडियम उड़ीसा में। भारत के पिचहत्तरवें सेवेंटी फाइव नंबर के शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने? पी प्रणव बने, ये चेन्नई के हैं। और आप जानते हो अभी अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ का उपाध्यक्ष किसे बनाया गया? हमारे पहले ग्रैंड मास्टर विश्वनाथ विश्वनाथ आनंद को। और इनकी ऑटोबायोग्राफी है माइंड मास्टर। चलो बताओ, राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 7 अगस्त को। अच्छा बताओ, किस भारतीय मूल की अमेरिकी ने मिस इंडिया यूएस का खिताब जीता? तो आंसर होगा आर्या वॉलवेकर ने। ये वर्जीनिया की भारतीय अमेरिकी है। फ्रांस सरकार के शेवेलियर अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा कन्नन सुंदरम को। कोलंबिया के पहले वामपंथी राष्ट्रपति कौन बने? गुस्तावो पेट्रो बने। कोलंबिया की कैपिटल बोगोटा है, करेंसी है कोलंबिया पेसो। ये साउथ अमेरिकी देश है। और कॉमनवेल्थ गेम्स के पहले महिला क्रिकेट इवेंट में कौन विजेता रहा? तो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। इसमें भारत दूसरे स्थान पर रहा, यानी कि सिल्वर जीता भारत ने। तो गाइज ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। अच्छा लगा है तो लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.